कोल्राश ने दुरबल विदु तब घटि के लिए अनन्त तनूता पर मोलर चालक्ता के निर्धारन हेतु समीकरण प्रस्तूत किया पोलराश ने देखा कि विभिन ने टेंपरेचर पर यदि प्रबल विदुतब घटे के लिए चालकता का मान ग्याद किया जाए अनन्त तनुता पर मोलर चालकता का मान तो ग्याद कर सकते हैं तो यहाँ पर उन्होंने यह अबजर्व किया, खनायनों और रिनायनों के अनंत तनुता पर जो मोलर चालता है उसका जो अंतर होता है वो निश्चित होता है तो यहाँ एक उदाहरन हम देखते हैं साड़नी में कि कैसे पोटेशियम और सोडियम के जो लवण है जिसमें रिन आयन समान है यहाँ हमने देखा कि ऐसे लवणों का अध्यन किया जहाँ पे जो आयन से वो एक समान है तो उस observation से उन्होंने क्या पाया यह देखिए तो पोट प्रेशियम और सोडियम के लवण जिसमें की रिन आयन समान है तो उसके लिए अनंत तनुता पर जो मोलर चालकता प्राप्त हुई है उसके मानों में आप अंतर देखिए 23.4 एक है जबकि यदि क्लोराइड और ब्रोमाइट के लवण लेंगे जिसमें की धन आयन समान होग तो यहाँ पर अनंत तनुता पर मोलर चालकताओं के मानों का अंतर देखा उन्होंने वो पाया गया अनंत तनुता पर मोलर चालकता में अंतर 2.06 तो ये मान जो है वो स्थिर है तो किस प्रकार विद्धूत अब घट्टे के जो यूग में है जिसमें धनायन और रिनायन की अनन्तनुता पर जो मोलर चालकता का अंतर है वो निश्चित है और इसी आधार पर उन्होंने अपना जो नियम है कोलराश का नियम वह प्रस्तुत किया कोल राश के नियम के अनुसार किसी भी विद्यू तब घटे की अनन्तनुता पर जो मोलर चालगता होती है या जो सिमान्त मोलर चालगता होती है वह दो मानों का योग होती है जिसमें से एक धनायन होगा और दूसरा रिनायन होता है इसे हम वेक्ट कर सकते हैं लेम्डा M अनन्तनुता पर यानि इंफिनाइट स्थिती में एक्वल टू वी प्लस लेम्डा प्लस अनन्तनुता पर प्लस वी माइनस लेम्डा माइनस अनन्तनुता पर तो जो वी प्लस और वी माइनस है वह यहाँ पर विद्यू तब घटे की प् आयनिक चालकता को दर्शाती है यहाँ पर यदि हम एक वीदियो तब घटे लें KCl, तो KCl के लिए जो धनायन है वो होगा K+, तो एक है धनायन और Cl- V- यदि ले तो यहाँ पर वो भी एक होगा इसी तरह से दूसरा हम लेखते हैं Magnesium Chloride जिसमें Magnesium के लिए आयन्स जो है वो Magnesium एक है और Cloride आयनों की संख्या यहाँ पर दो है तो V- इक्वल टू होगा और V- प्लस इक्वल टू वन होगा तो सबसे पहले हम देखेंगे कि कैसे दूर्बल वितुतब घटे की Molar चालक्ता की गढ़ना कर सकते हैं हमने यह देखा कि Molar चालक्ता की गढ़ना दूर्बल वितुतब घटे के लिए आसानी से नहीं की जा सकती है उसी के लिए कोल राश के नियम की वित्पत्ती हुई तो कोल राश के नियम का एक application है ये दूर्बल विदुतब घटे की मोलर चालकता की गढ़ना कर पाना तो सबसे पहला जो एप्लिकेशन है दूर्बल विदुतब घटे की अनंत तनुता पर मोलर चालकता की गढ़ना जो प्रबल विदुतब घटे होते हैं उसके लिए हम अनन्तनुता पर मोलर्चा लगता की गढ़ना तो आसानी से कर सकते हैं लेकिन दूर्बल विदुतब घटे की मोलर्चा लगता की गढ़ना के लिए कोलराश के नियम के आधार पर इसे कर सकते हैं तो कोलराश ने जो अपने नियम में सूत्र दिया था उस सूत्र में लेम्डा M अनन्त अनुता पर है इक्वल टू V प्लस लेम्डा प्लस अनन्त अनुता फिर प्लस V माइनस अनन्त अनुता पर लेम्डा माइनस के द्वारा दर्शाय जा रहा है उदाहरन ले रहे हैं एसिट एक दुरबल विदुतब घट्टे है तो उसके लिए यदि मोलर चालकता की गढ़ना करनी है तो हम विभीन प्रकार के जो प्रबल विदुतब घट्टे लेंगे उसकी सहायता से हम दुरबल विदुतब घट्टे की मोलर चालकता की गढ़ना कर सकते हैं यदि एसिटिक अमल क द्वारा बने हुए एक लवन ले लेते हैं, sodium acetate, HCl, hydrochloricuml और NaCl, इन तीनों की सहायता से हम CH3COOH या जो aceticuml है, उसकी molar चालता की गर्णा कर सकते हैं, इसे हम इस प्रकार से सूत्र में दर्शा सकते हैं, कि अनन्त अनुता पर aceticuml की molar चालता बराबर होगी, यदि हमें व अनन्त अनुता पर CH3COO- जो की प्लस लेम्डा प्लस यहां अनन्त अनुता पर ही ले रहे हैं, तो लेम्डा यहां पर प्लस तरह अनन्त अनुता पर और H प्लस हो गया, तो यहां CH3COOH तो उसके लिए निकालेंगे, CH3COOH के लिए अनन्त अनुता पर मोलर चालता बराबर लेम्डा अनन्त तनूता पर M, नीचे हमने लिखा HCl, HCl प्रबल विजदब घट्टे है, प्लस लेम्डा अनन्त तनूता पर small M, यहाँ दर्शाया जा रहा है, अनन्त तनूता पर molar चालकता हम ले रहे है, sodium acetate की, CH3, COO, NA, यहाँ हम माइनस करेंगे लवन को, यहाँ पर अनन्त तनूता पर molar चालकता लिया जा रहा है, sodium chloride का, तो दो चीजों को हमने जोड़ा, यहाँ पर हमने HCl और sodium acetate के अनन्त तनूता पर molar चालकता हों का जो मान है, उसे हमने जोड़ा, और उसमें से जो sodium chloride है, molar चालकता उसके अनन्त तनूता पर जो हमें प्राप्त हुई है, उस मान को उसमें से माइनस करते हैं, तो हमें acetate कमल की molar चालकता अनन्त तनूता पर ग्यात हो जाती है, अब हम इन सभी प्रबल विदुतब घट्यों को आयनी तवस्था में लिख कर देखते हैं, कैसे यह प् हम लिख सकते हैं, कि लेम्डा अनन्त तनूता पर है H+, प्लस लेम्डा अनन्त तनूता पर Cl-, फिर प्लस लेम्डा अनन्त तनूता पर CH3COO-, प्लस लेम्डा अनन्त तनूता पर Na+, यहां हमने CH3COO-, यहां हमने CH3COO-, यहां हमने CH3COO-, यहां हमने CH3COO-, यहां हमने CH3COO- भी उजित हुआ, अब इन दोनों मानों को जोड़े, फिर माइनस करते हैं, λेमडा अनंत तनुता पर Na+, प्लस लेमडा अनंत तनुता पर Cl-, समान जो चीज है और भी प्री तावेश में हैं, उन मानों को हम कैंसल करते जाते हैं, तो क्या-क्या चीज कैंसल होगा, देखिए, है लेम्डा अनंतनुता पर CL- और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि माइनस CL- है लेम्डा अनंतनुता पर तो दोनों चीज़े यहां पर cancel हो गई इसी तरह से CS3CO- के लिए प्लस में है लेम्डा अनंतनुता पर और जो H प्लस है वो भी यहां पर प्लस में है लेकिन जो Na प्लस है वो उसकी स्थिति देखिए प्लस लेम्डा अनंतनुता पर Na प्लस और माइनस है अनंतनुता पर यहां पर जो लेम्डा अनंतनुता पर Na प्लस तो minus और ये plus दोनों को cancel कर देते हैं, तो जो मान हमें प्राप्थ हुआ, वो हुआ CS3, COO minus का अननत अनूता पर जो molar चालगता है, याने अलग-अलग जो आयन हैं, धनायन और रिनायन, और h plus के लिए अनन्त तनुता पर हमें प्राप्थ हो गई लिम्डा कमान तो प्राप्थ हुआ हमें दूर्बल विदुतब घटे की अनन्त तनुता पर मोलर चालता तो इसी प्रकार यदि हम किसी दूर्बल चार को ले लेते हैं दूर्बल चार भी दूर्बल विदुतब घटे है यदि हम यहाँ पर ammonium hydroxide का example लेंगे, तो ammonium hydroxide के लिए जब हम molar चालकता की गढ़ना करेंगे अनन्तनुता पर, तो उसके लिए भी हम तीन अलग अलग प्रबल विदुतब घटे की सहता से इसे करेंगे, तो इसके लिए जो हमने लिया है वो है ammonium chloride, sodium hydroxide, एवं sodium chloride, तो ammonium chloride और जो sodium hydroxide है, दोनों मानों को जोडते हैं, दोनों के अनन्तनुता पर molar चालकता के जो मान है, उसे हमने जोड़ा और उसमें से माइनस करते हैं sodium chloride के अनन्तनुता पर molar चालकता के मान को, तो हमें प्राप्त होगा ammonium hydroxide के लिए अनन्तनुता पर molar चालकता का मान, अब हम दुर्बल विदुतब घटे की वियोजन की मात्रा की गढ़ना भी कोलराश के नियम के आधार पर कर सकते हैं हमने ये देखा कि अनन्त अनुता पर जो आयन है पूर्ण रूप से आयनी तवस्था में रहते हैं दुर्बल विदुतब घटे हो चाहे प्रबल विदुतब घटे हो याने अलफा एक्वल टू हम वन ले लेते हैं तो वियोजन की मात्रा की गढ़ना भी हम दुर्बल विदुतब घटे के लिए कर सकते हैं तो इसके लिए यदि हम सूत्र लें तो अलफा को हम दर्शा सकते हैं वियोजित अणों की संख्या बटे में लिखते हैं कूल अणों की संख्या याने कूल अणों कितने थे और उसमें से वियोजित होने वाले अणों की संख्या कितनी हैं तो इसे हम अलफा या वियोजन की मा नीचे लिखा गया है और C सांधरन पर जो मोलर चालकता है उसे हमने उपर लिखा तो इस सूत्र में चुकि अलफा प्राप्त होगा तो अलफा प्राप्त करने के लिए पहले हमें ग्याद करना पड़ेगा अनंत तनुता पर मोलर चालकता का मान दूरबल विदुत तो लेम्डा M अनंतनुता पर बराबर होता है V प्लस फिर लेम्डा अनंतनुता पर प्लस यहां पर V माइनस और लेम्डा अनंतनुता पर माइनस तो इस आधार पर इस सूत्र की जायता से आपने अनंतनुता पर मोलर चालकता को पहले ग्याद कर लिया और उस आधार पर आ के लिए हम यहाँ पर हेल्प लेंगे ओस्टवाल तनुता के नियम का ओस्टवाल द्वारा ओस्टवाल तनुता का नियम दिया गया जो मुख्य रूप से दूर्बल विदुतब घट्टे के लिए ही कारुगर है तो यहाँ सबसे पहले हमें दूर्बल विदुतब घट्टे ले लेते हैं वो है AB, AB का जब आयनन हुआ तो A प्लस एवं B माइनस में वहाय नीत हुआ, प्रारंभ में उसका मान है 1 और दूसरी तरफ A प्लस और B माइनस चुकि यहाँ पर विघटन प्रारंभ नहीं हुआ है, वियोजन प्रारंभ नहीं हुआ है तो उसका मान है 0 और 0 यहने A प्लस का मान भी 0 और B माइनस का मान भी 0 जब कुछ वियोजन हुआ यहने अल्फा वियोजित हुआ अनू तो यहां पर अल्फा प्लस है और अल्फा जो B माइनस है वो भी अणू का वियोजन हुआ तो यहाँ पर जो A B है दुर्बल विद्दब घटे उसमें हम देख रहे हैं कि 1 माइनस अलफा अपॉन वी यहने B में 1 माइनस अलफा वियोजित हो गया दूसरी तरफ हम देखते हैं कि A प्लस के लिए यदि हम इसको देखें तो क्या होगा अलफा अपॉन वी और दूसरी तरफ जो B माइनस है उसके लिए भी होगा अलफा अपॉन वी तो द्रव या नुपाती क्रिया का नियम क्या कहता है कि जहां पर उत्पादों के विभिन जो मोलर सांदरताएं होती हैं विभिन उत्पाद के जो एक्टिव मास होते हैं उनके गुड जनफल होगा वो सदैव एक स्थिरांग होता है तो के बराबर हम लिख सकते हैं अलफा बाइवी फिर इंटू अलफा बाइवी अपॉन वन माइनस अलफा बाइवी तो यहां पर जो अलफा बाइवी है और दूसरा B माइनस के लिए भी अलफा बाइवी है तो उसका जब हम multiplication करेंगे तो हमें प्राप्त होगा alpha square upon v square और जो 1 minus alpha के नीचे v था वह उपर चला गया तो 1 minus alpha नीचे और v उपर तो v और नीचे यहाँ v square है तो उसमें हम cancel करेंगे तो हमें प्राप्त होगा alpha square upon v equal to k तो यहाँ जो 1 minus alpha हमने लिखा था इसे हमने neglect कर दिया नगर ने मान दिया ऐसा क्यों क्योंकि जो दुर्बल विदु तब घटे होते हैं उसके लिए हम यह समझ गये हैं अच्छे से कि इसका आइनन बहुत ही कम होता है तो 1 minus alpha जो है इसमें हम कह सकते हैं कि alpha बहुत ही कम है तो 1 की value alpha की तुलना में बहुत अधिक है alpha को यहाँ पर neglect कर देते हैं प्राप्त होता है जो सूत्र k बराबर alpha square upon v v यहाँ पर तनूता को व्यक्त करता है यदि हम alpha याद करेंगे तो alpha बराबर होगा under root kv बीच में हम alpha square equal to kv लिखेंगे तो alpha square उसमें under root करने पर alpha equal to under root kv प्राप्त हुआ तो यहाँ जो दूर्बल विदभगट की वियोजन की मात्रा है वह यहाँ पर तनूता के वर्गमूल के समानुपाती होती है और यही ओस्टवाल तनूता का नियम है इसे यदि हम सांद्रता के रूप में वेक्त करेंगे तो ओस्टवाल नियम के आधार पर यह क्या होगा किसी भी दूर्बल विदभगट के लिए जो वियोजन की मात्रा है वह उसके सांद्रता के वर्गमूल के विद्करमानुपाती होगा जैसे हमने तनूता के वर्गमूल के समानुपाती लिया यदि हम उसे सांद्रता पद में करेंगे तो वह सांद्रता के वर्गमूल के विद्करमानुपाती होता है तो यहां तो हमें प्राप्त हो गया अल्फा का मान इस अल्फा के मान की सहायता से याने वियोजन की मात्रा के मान के आधार पर हम वियोजन इस्थिरांक की गड़ना याने के की गड़ना भी कर सकते हैं कोल राश के नियम की साहता से जो अलप विले लवन होते हैं उनके लिए कैसे हम विलेता को ग्यात कर सकते हैं ये जानेंगे तो जो अल्प विले लवण है उसके कुछ उदारण देखिए सिल्वर क्लोराइड, लेट सलफेट, बेरियम सलफेट ये सब भी अविले होते हैं लगबग लेकिन फिर भी जब इसे जल में गोला जाता है तो कुछ मात्रा में ये घुलते हैं यहां पर ये अल्प विले लवण की तरह कारे कर रहे हैं तो जल में जब इसे घुला जाता है तो इसकी बहुत कम मात्रा ही जल में गुलती है उससे ज़्यादा वह उसमें नहीं गुलते हैं तो कम मात्रा घोल कर ही वह जल में एक संत्रिप्त विलियन बना लेते हैं तो ये जो संत्रिप्त विलियन बनता है उसकी चालकता की गढ़ना भी हम कोलराश की नियम की साहता से कर सकते हैं क्योंकि जो संत्रिप्त विलियन यहां बना है चुकि उसमें विलेता लवण की बहुत ही कम है तो वह एक तनू विलियन की तरह कारे करता है अनन्न तनूता पर जो यहां तुल्यांग चालगता है वह इसकी सी सांद्रता पर जो तुल्यांग चालगता है उसके बराबर हो गई तो जो कोलराश के नियम के अधार पर हमने देखा था कि यहां पर अनन तनुता पर यदि हम मोलर चालगता या तुल्यांग चालगता की गढ़ना कर लेंगे तो उसके अधार पर हम इसके जो सी सांधरता पर मोलर चालगता है वो भी प्राप्त कर सकते हैं तो C संद्रता पर तुल्यांग चालगता है वह बराबर है अनन्तनुता पर तुल्यांग चालगता के तो यदि यह के इंटु वी के बराबर है तो अनन्तनुता पर जो तुल्यांग चालगता होगी वह भी के इंटु वी के बराबर होगी तो यहांऑ पर हमने देखा कि जो अननतनुता पर जो तुल्यांग चलगता है वह धनायन और रिनायन के जो चलगता हैं। उसका योग होती है। तो उसे हम प्रदर्शित करते हैं कि लेंडा अननतनुता पर c, c यहां केटायन यहने धनायन को दरशाता है। प्लस लेम्डा अनन तर्नुता पर ए यहां पर एनायन यहने रिणायन को दर्शाता है तो यहां यदि इसे धन और रिण के आधार पर लेंगे तो इसे किसी भी धनायन रिणायन यहने जो लवण है यदि मान लीजे लवण हम लेट सलफेट लेते हैं तो पी बी टू प्लस है और सलफेट टू माइनस है तो उस आधार पर धन और रिण के आधार पर इसे हम बाढ़ सकते हैं तो अनन तनुता पर जो तुल्यांग चलगता है वो हमें प्राप्थ हो गई कपपा इन्टू वी तो यहां पर हम वी को ग्याद कर सकते हैं लेम्डा अनन तनुता पर प्लस लेम्डा माइनस अनन तनुता पर अपन हमने लिया कपपा इक्वल टू वी तो यहां हमें तनुता प्राप्थ हो गई तो जब हमें तनुता प्राप्थ हो गई तो इस आधार पर हम ग्राम प्रती लीटर में जो सांद्रता है वो भी व्यक्त कर सकते हैं विलियन की सांद्र ग्राम प्रति लीटर में हो सकती है यहां पर 1000 गुणा ई बटा वी यहां पर तुल्यांक भार को दर्शाता है इक्विवेलेंट वेट को दर्शाता है तो इस तरह से किसी भी अल्प विले लवन की विलेता को भी हम कोलराश के नियम की मदद से ग्याद कर सकते हैं अगला हम द और OH- के रूप में आयनित हो रहा है तो यदि हम H+, और OH- की सांदरता को व्यक्त करते हैं और उसके आयनों के गुड़न फल को देखते हैं KW equal to H+, उसकी मोलर सांदरता जो भी उसकी सांदरता होगी उस सांदरता पद को हम बड़े ब्रेकेट के रूप में दर्शाते हैं OH- यह भी OH- यह हाइड्रोक्सील आयन की सांदरता को व्यक्त करता है यहाँ पर शुद्ध जल की जो विशिश चालता है वो है 5.54 into 10 to the power minus 8 सीमेन पर सेंटी मेटर तो कोलराश के नियम आधार पर जो अनन्त तनुता पर जल के लिए यदि हम मोलरचा लगता की करना करेंगे वह होगा इक्वल टू लेमडा अनन्त तनुता पर H प्लस चुकी जल में जो H प्लस है हाइड्रोजन आयन वो धन आयन के रूप में है और जो OH- है वो रिड आयन क प्लस हम लिख सकते हैं लेमडा अनन्त तनुता पर OH- तो देखा आपने कि किस तरह से कोलराश के नियम की सहायता से हम पहले ग्याद कर सकते हैं अनन्त तनुता पर मोलरचा लगता जब अनन्त तनुता पर मोलरचा लगता की गढ़ना हो गई तो अब हम यहां से V की गढ़न वह यहां पर जल का आयनिक गुड़नफल है तो यदि हमें H प्लस एवं OH माइनस की सांद्रता ग्यात हो जाती है तो हम इस आधार पर जल के आयनिक गुड़नफल याने KW की गढ़ना कर सकते हैं हम कोलराश नियम से संबन्धित कुछ संख्यातमक प्रशनों को हल करेंगे पहला प्रशन है कोलराश के नियम पराधारिक की एसिटिक अमल के लिए अनन्त तनुता पर मुलर चालकता की गढ़ना कीजिए इसके लिए दिया हुआ है अनंत तनुता पर molar चालकता HCL के लिए 426 प्रती ओम सेंटीमीटर स्क्वायर पर मोल और अनंत तनुता पर NaCl के लिए जो molar चालकता का मान है वह है 126 पर ओम सेंटीमीटर स्क्वायर पर मोल अनन्तनुता पर sodium acetate के लिए molar चाल लगता की value 91 पर ohm cm2 पर mole है हल करने पर जो हमें value प्राप्त होती है इसे हम acety कामल दुर्बल विदुतब घटे हैं तो उसके लिए ग्याद करना है तो सबसे पहले sodium acetate के लिए जो अनन्तनुता पर molar चाल लगता HCl के लिए अनन्तनुता पर molar चाल लगता दोनों को हम योग करेंगे और उसमें से जो लवन है याने NaCl उसके अनन्तनुता पर molar चाल लगता का जो मान दिया है उसका उसमें से अंतर करेंगे तो हमें प्राप्त होगा अनन्तनुता पर दुर्बल विदुतप घटे एसिटी कमल के लिए मोलर चा लगता का मान तो सोडियम एसिटेट के लिए अनन्तनुता पर मोलर चा लगता की वैल्यू है 91 प्लस HCl के लिए अनन्तनुता पर मोलर चा लगता 426-126 जो की sodium chloride की अनंत तनुता पर molar चाल लगता है हल करने पर जो मान प्राप्थ होगा 391 पर ओम cm2 पर mol प्रश्न दूसरा 0.002 4.1 molar acetic अमल की चाल लगता 7.896 गुणा अदस के खाथ 5 cm2 पर cm2 इसकी molar चाल लगता की गढ़ना करनी है यदि acetic कमल के लिए अनंत तनुता पर molar चाल लगता का मान 390.5 cm2 पर mol हो तो वियोजन इस्थिरांग की गढ़ना करनी है यहां lambda m equal to kappa into 1000 upon m value दी हुई है kappa के लिए 7.896 into 10 to the power minus 5 into 1000 upon 0.00241 तो answer होगा molar चाल लगता का 32.76 वियोजन की मात्रा का सुत्र है alpha is equal to C सांद्रन पर molar चाल लगता बटा अनंत तनुता पर molar चाल लगता हमने अभी ग्याद किया C सांद्रन पर molar चाल लगता याने 32.76 और प्रश्न में दिया हुआ है अनंत तनुता पर molar चाल लगता का मान वह है 390.5 हल करने पर वियोजन स्थिरांग की value आती है 8.4 into 10 to the power minus 2 यहां वियोजन स्थिरांग हल करने पर वियोजन की मात्रा हमें प्राप्त होती है 8.4 into 10 to the power minus 2 के ए यहने वियोजन स्थिरांग का सूत्र है के ए पराबर सी अल्फा स्क्वाइर अपॉन वन माइनस अल्फा सी की value है यहां पर 0.002 चार एक गुणा 8.4 गुणा 10 की खात माइनस 2 और इसका whole स्क्वाइर लिया गया है अपॉन 1 माइनस 8.4 into 10 to the power minus 2 तो यहां हल करने पर जो value आएगी के ए यहने की वियोजन स्थिरांग का मान आएगा 1.86 into 10 to the power minus 5 कोल राश्नियम पराधारी तीसरा प्रश्न है 0.02 पाच मोल प्रति लीटर फॉर्मी कमल की चालकता 46.1 सीमेंस पर मोल है इसकी वियोजन मात्रा एवं वियोजन स्थिरांग की गढ़ना कीजिए तो यहां अनन्तनुता पर जो H प्लस है उसके लिए चालकता दी हुए 349.65 सीमेंस सेंटिमेटर स्क्वाइर पर मोल एवं फॉर्मेट आयन के लिए जो अनन्तनुता पर चालकता दी हुए है वो है 54.6 सीमेंस सेंटिमेटर स्क्वाइर पर मोल सी बराबर प्राप्थ हुआ है यहां पर सी कमान दिया हुआ है 0.0025 मोल पर लीटर यहां लेमडा M की वैल्यू है 46.1 सीमेंस सेंटिमेटर स्क्वाइर पर मोल अलफा इवं के यहनि वियोजन की मात्रा अलफा और के याने व्योजन इस्थिरांकमान हमें ग्याद करना है तो सबसे पहले हम अनन्त तनुता पर जो फॉर्मी कम लहे इसकी मोलर चालगता ग्याद करेंगे तो अनन्त तनुता पर मोलर चालगता ग्याद करने के लिए हमें hydrogen ion की molar चलगता की value अनन्तनुता पर दी गई है और format ion की अनन्तनुता पर molar चलगता दी हुई है दोनों को plus करेंगे तो 349.65 H plus के लिए और H CO minus यहने format ion के लिए 54.6 404.2 C में cm2 पर mol alpha प्राप्त होते हैं यहाँ पर C सांद्रन पर molar चलगता एब हम अनन्त तनुता पर इसकी molar चलगता का अनुपात तो 46.1 C सांद्रन पर हमें प्राप्त हुआ है molar चलगता का मान और अनन्त तनुता पर molar चलगता का मान प्राप्त हुआ है 404.2 तो answer यहाँ पर आता है 0.114 अब हम वियोजन स्थिरांकी गढ़ना कर सकते हैं तो k equal to alpha square c alpha की value यहाँ पर प्राप्त हुई है 0.114 तो square है तो 0.114 into 0.114 into सांदरन यहाँ पर है 0.025 तो जो answer है वो अमारा प्राप्त हुता है 0.003 2.5 हम इसे सरल करके लिख सकते हैं